नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ सूरज अग्रवाल। आप देख रहे हैं आपका प्यारा YouTube channel gardening is my passion का हिंदी वर्सन। दोस्तों, अगर आपके पास छोटे छोटे सीडलिंग है, पौधे हैं और ये सैपलिंग बढ़ नहीं नहीं रहे, ये देखिए छोटे छोटे पौधे हैं, किसी कारणवश, इन्वायरमेंटल कारणवश या फिर मिट्टी या पानी के कारणवश ये पौधे बढ़ रहे हैं, लेकिन अभी हमारा सीजन आ गया है तो अभी हमको तेज़ी से बढ़ाना है। तो ये माली का टेक्निक मैं दिखाता हूँ, ये मोन्टू माली है, चंदन है वगैरह वगैरह। ये देखिए ये खाद डाल रहे हैं, क्या खाद है मैं बाद में बताता हूँ। इस तरह के खाद आपके पास अगर है तो आप इस तरह के खाद का प्रयोग कर सकते हैं। कितनी मात्रा में करेंगे, कैसे प्रयोग करेंगे, पूरा वीडियो में दिखाता हूँ। थोड़े से दाने, सात आठ दाने लेने हैं और ये जो पौधे हैं कैसे इसको फिटिंग करना, देखिए छोटे से एक इंच के गमले में या डेढ़ इंच के गमले में पौधे हैं, इसको हम तीन इंच के गमले में फिटिंग हो रहा है, उसमें ये खाद प्रयोग कर रहा है। चलिए मैं दिखाता हूँ मोन्टू घोड़ाई वगैरह कैसे हमारे पौधे को बहुत तेज़ी से बढ़ाना। तीन से चार दिन में मैं आपको रियल दिखाऊंगा। ये देखिए छोटे से पौधे, उसके जो घास है वगैरह है, एक्स्ट्रा जो वीड है इसको निकाल दे रहे हैं और चारों तरफ से इसको फिटिंग कर रहे हैं। थोड़े से खाद का प्रयोग कर रहे हैं, ये केमिकल फर्टिलाइजर है और मैं आपको दिखाता हूँ कैसे ये, पहले देख लीजिए क्या है, कैसे ये प्रयोग कर रहे हैं, उसके बाद मैं बताता हूँ कैसे इसका प्रयोग कर रहे हैं, उसके बाद मैं फाइनली इसका रिजल्ट भी दिखाऊंगा। तीन दिन पहले हमने प्रयोग किया था। ये देखिए इस तरह से आपको चारों तरफ से, ये देखिए थोड़ा सा लेते हैं, आठ दस दाने, आठ दस देने दाने लेने के बाद चारों तरफ स्प्रिंकल करते हैं। चारों तरफ देने के बाद ये देखिए दाने दिख रहे हैं चारों तरफ। उसके बाद मिट्टी देके और एक लेयर दे दिया जाता है। ये देखिए कुछ फिटिंग करके मैं दिखाता हूँ। ये जो पौधे दिख रहे हो ये सीनियर एरिया के पौधे हैं, बिल्कुल नहीं बढ़ रहे थे तो हम लोगों ने नान माली ने कहा कि ये तकनीक अप्लाई करिए। हमने तीन दिन पहले अप्लाई करके देखा था, बहुत अच्छा रिजल्ट आया, बहुत तेज़ी से ग्रोथ कर रहा है। लेकिन आपको बार बार प्रयोग नहीं कर रहा है, एक बार या दो बार ही इस तकनीक का प्रयोग करें, ज़्यादा प्रयोग करेंगे तो पौधे ख़राब हो सकते हैं। इधर से भी दिखाता हूँ, ये जो देखिए सीनियर एरिया के पौधे हैं, इसमें ग्रोथ बिल्कुल रुक गई थी। तो हमने क्या सोचा कि एक डेढ़ इंच के गमले, इसको तीन इंच के गमले में ट्रांसप्लांट करते, आसपास के जितने भी वीड है और इसको खरपतवार को निकाल के, ये देखिए प्लेन गार्डन सॉइल है, प्लेन गार्डन सॉइल में कुछ खाद मिलाई हुई है, वर्मी कॉम्पोस्ट वगैरह। और ये देखिए ये खाद का प्रयोग देखिए, ये जो खाद है ये है एन पी के दस छब्बीस छब्बीस, हमारे यहाँ इसको सुफला कहते हैं, एन पी के दस छब्बीस छब्बीस। इसका आठ दस दाने प्रयोग करके आपको मैं, आप वीडियो का अंत तक देखिए, मैं रिजल्ट दिखाता हूँ आपको ये फिटिंग करके। और आप तीन से चार दिन में बिल्कुल ये पौधे को बिल्कुल ट्रांसप्लांट करने लायक और पाँच इंच या आठ इंच के गमले में ट्रांसप्लांट करने लायक तैयार कर सकते हैं। दस दिन बाद आप आसानी से इसको आठ इंच के गमले में ट्रांसप्लांट कर सकते हैं। ये तकनीक मैं दिखाता हूँ। अब क्या है, फिटिंग कर लेने के बाद आपको इसमें पानी स्प्रिंकल कर देना है। ये देखिए पानी स्प्रिंकल कर दें। पानी स्प्रिंकल करने के बाद हम सेमी शेड में रख दें। ये पूरा काम है, ये पॉली हाउस के अंदर ही हो रहा है। और इसको सेमी शेड में तीन चार दिन रखने के बाद आप इसको दिखाता हूँ मैं रिजल्ट आपको। तीन दिन पहले हमने किया था, ये देखिए पौधे तीन दिन पहले हमने ट्रांसप्लांट किया था और ये देखिए क्या ग्रोथ हुआ है, क्या फास्ट ग्रोथ हुई है। और दोस्तों ये देखिए हमारे जो तीन दिन पहले हमने फिट किया था और देखिए इसका रिजल्ट शानदार रिजल्ट है। और ये देखिए पौधे काफ़ी बड़े हो गए हैं और बहुत अच्छे शानदार पौधे हो गए हैं अभी। और आपको मैं दिखाता हूँ इस तरह के पौधे। और मैं बताता हूँ ये जो एन पी के दस छब्बीस छब्बीस है, इसको बार बार प्रयोग मत करें, एक बार या दो बार प्रयोग करें ताकि यह बहुत तेज़ी से ग्रोथ हो। और इसके बाद आप नॉर्मल जो सरसों की खली का खाद है या कॉम्पोस्ट है, वो ही देते रहे और ग्रोथ बहुत अच्छा रहेगा। उम्मीद है ये तकनीक आपको पसंद है, लाइक किए, शेयर कीजिए। चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। ये वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद, शुक्रिया।